Class 5 HolyChild School, Science chapter number 1. So आज हम लोग कंटिन्यू करेंगे ब्लड वेसल्स टॉपिक से। Inside the body blood flows through a network of tubes and channels. तो शरीर के अंदर हमारा जो खून है किसके अंदर से बहता है? ट्यूब्स, पाइप जैसे होते हैं चीजें, या चैनल्स यानी वो भी पाइप जैसी होते हैं, इनके द्वारा बहता है अंदर। These tubes and channels are known as blood vessels. इन्हीं को ब्लड वेसल्स बोला जाता है। Structure and functions of blood vessels कैसे होते हैं, उनका काम क्या होता है, ये हम देखेंगे। There are three types of blood vessels. तीन प्रकार के ब्लड वेसल्स होते हैं, arteries, veins and capillaries. Number one, artillery, arteries. The main function of the arteries is to carry oxygen rich blood from the heart to different body parts. तो मेन काम है आर्टरीज का, ऑक्सीजन के साथ मिला हुआ जो खून है उस खून को पूरे शरीर में पहुंचाना। Arteries are deep seated except at some places like the wrist and along the side of the neck where these are close to the skin. तो ज्यादातर आर्टरीज क्या है, चमड़े के काफी अंदर होते हैं, कुछ कुछ जगह छोड़ के, जैसे कि हमारा कलाई रिस्ट हो गया, वहां पर आपको नसें दिख जाएंगी आपको, और आपका स्किन हो गया, आपका जो गर्दन है वहां की जो नसें हैं वो थोड़ा ऊपर की तरफ रहती हैं, बाकी सब अंदर की तरफ। They have thick elastic walls. और आर्टरीज के जो किनारे मतलब साइड के जो, जो मतलब पाइप होता है, समझ लो पाइप तो देखा ही होगा आपने, तो उसी के जैसे नस होता है, तो उसका जो बाहर का जो चमड़ा है वो काफी मोटा होता है। They carry pure blood except the lung artery which carries impure blood. तो ये जो आर्टरीज हैं प्योर ब्लड कैरी करती हैं और इसके साथ ऑक्सीजन भी मिक्स होता है। एक आर्टरी को छोड़कर जो लंग में जाती है, लंग से, हाँ, लंग में जाती है, जिसमें आपका गंदा खून रहता है उसमें। Valves are absent in arteries. Arteries में कोई वॉल्व नहीं होता है जिससे खून एक ही तरफ या दोनों तरफ जाए, ऐसा कोई वॉल्व नहीं होता है। खून एक तरफ को ही जाता है आपका और उसमें रोकने का कोई जगह नहीं होता है। Veins, the main function of the veins is to carry oxygen deficit blood from different parts of the body to the heart. तो मेन काम है वेन्स का ऑक्सीजन डेफिसिट ब्लड, यानी बिना ऑक्सीजन का जो खून है वो वाला खून अलग-अलग बॉडी से फिर हार्ट में वापस लेके आता है।
Except the lung vein which carries oxygen rich blood. तो खाली एक वेन को छोड़ के जो लंग से निकल के आता है हार्ट पे, जिसमें ऑक्सीजन रहता है, बाकी सब वेन्स में आपका ऑक्सीजन नहीं रहता है। Veins lie closer to the surface of the skin and can be seen as greenish blue lines in our hands and legs. तो अगर पैर और हाथ में, हाथ की कलाई में बहुत आसानी से दिख जाएगा, दोनों हाथ में आपको हल्का नीला नीला या हरा हरा सा आपको दिख जाएगा, तो ये वेन्स हैं। जो आर्टरीज हैं वो लाल होती हैं क्योंकि उसमें ऑक्सीजन वाला खून जाता है, और जो ये नीले होते हैं या हरे से होते हैं, इसमें बिना ऑक्सीजन का जो खून है वो वापस आता है, लंग्स में आता है, लंग्स में खून मिलके फिर ये हमारा हार्ट में आता है, हार्ट से फिर पंप होके पूरे शरीर में जाता है। They have thinner walls than arteries. तो इनके जो साइड का चमड़ा होता है इनका वेन्स का, ये पतले होते हैं। Valves are present in the veins to stop the backward flow of blood as it moves towards the heart. तो जब वापस खून आता है हार्ट में, ये बिना ऑक्सीजन वाला हार्ट, बिना ऑक्सीजन वाला ब्लड वाल्व से, तो उसमें वाल्व्स होते हैं ताकि ये बिना ऑक्सीजन वाला जो खून है वो वापस ना चला जाए, आगे जाएगा लेकिन पीछे की तरफ नहीं जाएगा। Capillaries, when arteries reach an organ, they branch into very fine tubes called capillaries. जब भी आर्टरीज किसी ऑर्गन में, समझ लो किडनी हो गया या लंग्स हो गया, वहाँ पहुँचते हैं तो बहुत पतले पतले बन जाते हैं, इन्हीं को कैपिलरीज बोलते हैं। Capillaries are extremely thin walled, बहुत इनका जो साइड का जो वॉल होता है, चमड़ा होता है, वो बहुत पतला होता है। ओनली वन सेल थिक, मतलब एक सेल जितना मोटा होता है उतना ही पतला इनका चमड़ा होता है। The capillaries help to carry blood to every cell of the body in order to supply it with oxygen and nutrients. तो ये कैपिलरीज हर शरीर के हर सेल तक पहुँच जाते हैं ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स यानी विटामिन, प्रोटीन्स, ये जो भी हैं कार्बोहाइड्रेट्स, ये पहुँचाने के लिए हर सेल में। When blood leaves an organ, capillaries join together to form larger vessels. तो भाई ऑर्गन में चला गया, वहाँ पर ऑक्सीजन वाला ब्लड इस्तेमाल हो गया, अब वहाँ से वापस आएगा तो फिर वापस जो आता है खून वो भी जुड़ के आपका मोटा बन जाता है। तो यहाँ देख सकते हैं हम, अच्छा, which ultimately join to form a vein. तो यहाँ पर देखो ये आपका आर्टरी है, यहाँ से ऑक्सीजन वाला खून आपका पतला पतला होकर ऑर्गन्स में चला जाता है, फिर ऑर्गन से आपके और पतले पतले निकल के आपके जो बिना ऑक्सीजन का खून है वो जाके जुड़ जाते हैं वेन्स के साथ। ठीक है, देखो आर्टरी का ये अंदर का ये सब लोग काट के एक पीस दिखाया हुआ है आपको, पाइप का, जो नसें जैसे यहाँ दिख रही है आपको, ये ऊपर का पार्ट दिखाया है, इसका वॉल देखो कितना मोटा है और इसका वेन का देखो पतला है, और कैपिलरीज तो और छोटे होते हैं साइज और पतला होता है इनका। ट्रू फॉल्स अपने आप से करोगे आप और कॉपी में करके मुझे भेजना।
नेक्स्ट, प्रोसेस ऑफ सर्कुलेशन। तो ये जो खून सर्कुलेट होता है पूरा बॉडी में या सप्लाई होता है, वो उसका प्रोसेस क्या है? Blood keeps on circulating between the heart and the rest of the body. तो हार्ट से पूरे शरीर में पूरा सप्लाई होता रहता है। Purified oxygenated blood from the lungs enters the left auricle. तो ऑक्सीजन के साथ वाला जो ब्लड है वो हमारे लेफ्ट ऑरिकल में, यहाँ से हमको राइट दिख रहा है ये, लेकिन अगर घूम के हम देखेंगे तो ये हमारा लेफ्ट ऑरिकल है। यहाँ पर हमारा साफ खून ऑक्सीजन वाला रहता है। यहाँ from left auricle it enters the left ventricle which pumps blood to various tissues and organs of the body through arteries. तो ऊपर वाला लेफ्ट ऑरिकल होता है, नीचे वाला लेफ्ट वेंट्रिकल, यहाँ से पंप होकर आपका खून चला जाता है। ये देख दिख रहा है, ये यहाँ से ये जो आर्टरी दिख रहा है आपको, मेन एओर्टिक वॉल्व बोलते हैं, एओर्टा बोलते हैं, ये मेन सबसे मोटा वेन, आर्टरी है ये। यहाँ से आपका खून पूरा शरीर में जाके सप्लाई होता रहता है, ठीक है ना। From the arteries divide into capillaries in the body tissues and organs. तो ये आर्टरीज दिख रहा है भाई, ये और पतले पतले हो जाते हैं, वेन कैपिलरीज हो जाते हैं ताकि छोटे से छोटे सेल के अंदर आपका खून पहुँच सके। Here the blood passes on the nutrients and oxygen and collects carbon dioxide and waste materials. तो यहाँ पर ऑक्सीजन दे देता है, ब्लड दे देता है, न्यूट्रिएंट्स दे देता है, और जो गंदा चीज है वो अपने खून के अंदर मिक्स कर लेते हैं, खून में मिल जाता है। This impure deoxygenated blood rich in carbon dioxide, तो ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड यानी बिना ऑक्सीजन वाले जो खून है, यहाँ से जो दिख रहा है आपको नीला नीला, ये फिर हमारा आ जाता है वेन्स के द्वारा, and veins carry the blood back to the heart. और ये सीधा फिर से ये दिख रहा है, एरो आपको दिख ही रहा है, ये हार्ट में आ जाता है। और कहाँ आता है? राइट ऑरिकल में, ऊपर वाला part. From here the blood is passed on to the right ventricle. तो ये ऊपर वाला राइट ऑरिकल है और नीचे वाला पार्ट राइट वेंट्रिकल है। पहले पे ना दूसरे पेज में फोटो दिया हुआ था, एक बार देख लेना। तो ये नीचे आ जाता है। यहाँ से from where it is pumped for to the lungs for purification. यहाँ से ये जो पाइप दिख रहा है आपको, ये सीधा आ जाता है, फिर से लंग्स में आ जाता है। तो ये यहाँ से नीला, मतलब डीऑक्सीडेट जो नीला आपको दिख रहा है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आपको वापस चला जाता है पंप होके लंग्स में। लंग्स में हम लोग सांस लेते हैं तो सीधा हमारा जो सांस है ऑक्सीजन लंग्स में जाता है, वहाँ से आपका खून में मिक्स हो जाता है। The pure blood returns to the left auricle. फिर आपका यहाँ से लेफ्ट ऑरिकल में आता है, ये दिख रहा है आपको, ये जो लंग्स चला गया, यहाँ से लंग्स में चला गया है ना, यहाँ से लंग्स में चला गया बिना ऑक्सीजन वाला खून, और ऑक्सीजन मिक्स होने के बाद फिर लंग्स के आपका हार्ट में आ जाएगा। ये तीर देखो बना हुआ है। In this manner the circulation of blood continues. इस तरीके से ये कंटिन्यूस प्रोसेस चलता रहता है।
अच्छा, हार्ट का डायग्राम आपको बनाना है, सीखना है, ये वाला, ठीक है ना। ये एक डायग्राम हम आप हमको बना के ज़रूर भेजना कॉपी में पेंसिल से। और एक काम रहेगा, चैप्टर तो ख़त्म हो गया है, fill in the blanks copy में करना, ट्रू फॉल्स कॉपी में करना, किताब तो है नहीं आपके पास। और मैचिंग ये भी कॉपी में कर लेना, tick the correct answer, question लिख के खाली आंसर लिखना आप। और किताब का भी तो क्लास फाइव में आ गए हो, बड़े क्लास में आ गए हो आप, किताब का हेल्प लेके ये क्वेश्चन आंसर्स भी करोगे, ठीक है ना। तो ये आज या कल भेजने की जरूरत नहीं, मैं आपको दो दिन का टाइम देता हूँ, आज और कल का टाइम, परसों ज़रूर ये काम भेज देना आप बढ़िया से करके। कोई भी क्वेश्चन है या कुछ भी दिक्कत हो ज़रूर उसको आप पूछ लेना।